पति पत्नी रोज साथ में तय समय पर एक ही ट्रेन में सफ़र करते थे। एक युवक और था, वो भी उसी ट्रेन से सफ़र करता था। वो पति पत्नी को रोज़ देखता था। ट्रेन में बैठकर पति पत्नी ढेरों बातें करते थे। पत्नी बात करते करते स्वेटर बुनती रहती थी। उन दोनों की जोड़ी एकदम परफेक्ट थी। एक दिन जब पति पत्नी ट्रेन में नहीं आए तो उस युवक को थोड़ा अटपटा लगा, क्योंकि उसे रोज उन्हें देखने की आदत हो चुकी थी। करीब एक महीने तक पति पत्नी ने उस ट्रेन में सफ़र नहीं किया। युवक को लगा शायद वे कहीं बाहर गए होंगे। एक दिन युवक ने देखा कि सिर्फ पति ही ट्रेन में सफ़र कर रहा है, साथ में पत्नी नहीं है। पति का चेहरा भी उतरा हुआ था, अस्त व्यस्त कपड़े और बढ़ी हुई दाढ़ी। युवक से रहा नहीं गया और उसने जाकर पति से पूछ ही लिया, आज आपकी पत्नी साथ में नहीं है? पति ने कोई जवाब नहीं दिया। युवक ने एक बार फिर पूछा, आप इतने दिन से कहाँ थे, कहीं बाहर गए थे क्या? इस बार भी पति ने कोई जवाब नहीं दिया। युवक ने एक बार फिर उनकी पत्नी के बारे में पूछा। पति ने जवाब दिया कि अब वो इस दुनिया में नहीं है, उसे कैंसर था। ये सुनकर युवक को अचानक झटका लगा। फिर उसने संभल कर और बातें जाननी चाहिए। पति ने युवक से कहा कि पत्नी को लास्ट स्टेज का कैंसर था। डॉक्टर भी उम्मीद हार चुके थे। ये बात वो भी जानती थी, लेकिन उसकी एक जिद थी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा समय साथ में बिताएं। इसलिए रोज़ जब मैं ऑफिस जाता तो वो भी साथ में ऑफिस आ जाया करती थी। मेरे ऑफिस के नज़दीक वाले स्टेशन पर हम उतर जाते, वहाँ से मैं अपने ऑफिस चला जाता और वो घर लौट आती थी। पिछले महीने ही उसकी डेथ हुई है। इतना कहकर पति खामोश हो गया। तय स्टेशन पर पति ट्रेन से उतर गया। अचानक युवक का ध्यान उसके स्वेटर पर पड़ा। उसने देखा कि ये तो वही स्वेटर है जो उसकी पत्नी ट्रेन में बुना करती थी। उसकी एक बाजू अभी भी अधूरी थी जो शायद उसकी पत्नी बुन नहीं पाई थी। पति पत्नी का असीम प्रेम उस स्वेटर में झलक रहा था। पति पत्नी का रिश्ता अटूट होता है, सिर्फ मौत ही उन्हें अलग कर सकती है। पत्नी अपने पति का हर सुख दुख में साथ देती है तो पति भी पत्नी को दुनिया की हर खुशी देना चाहता है। यही इस रिश्ते का सबसे खूबसूरत एहसास है। इसलिए साथ रहते हुए खुशी खुशी जीवन बिताएं। आशा करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।